नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसे लट के बारे में बताने वाली हूँ जिससे हमारे दुनिया भर में सेंक्रो लोग रस्त हैं जिहां बात करते हैं मुबाइल की लट की लट कैसे छोड़े एक कहानी शुरू करते हैं एक तेरे साल का लड़का अपने घर में सुसाइट कर लेता है और सुसाइट नोट में लिखता है कि मम्मी आप रोना मत ऑनलाइन गेम में मैं 40,000 रुपे डुबो चुका हूँ और इसके लिए मुझे माफ करना एक और दूसरे शहर में 14 साल का लड़का वो सिर्फ इस वज़े से सुसाइट कर लेता है क्यूंकि उसकी मम्मी उसे स्मार्टफों छीन देती है और उसे लेकर के आफिस चली जाती है बच्चे को मुबाइल गेम की लट लगी हुई थी ऐसी बहुत खबरे आती रहती है जो खबर सुने वाले के लिए कई बार बहुत मुश्किल हो जाता है और ये कोई नई बात नहीं है लेकिन जिसके परिवार या किसी की फैमिली मेंबर के साथ ऐसा हो रहा है उससे एक बार पोच कर देखिए उसको कितना बुरा लगता है जिन्दगी जीने का पूरा होसला टूट जाता है हमारे देश में करीब 90 करोड लोग स्मार्टफों यूज करते हैं जिसमें से देश में 40 करोड लोग 2022 में किसी ना किसी तरह का घिंच जरू खिलते हैं ऐसे में मैं खुद को रोक नहीं पा रहा हूँ ये जाने की कोशिश करने के लिए आखे स्मार्टफों के यूज से हमारे बच्चों पर कितना बुरा असर पड़ रहा है और क्या इस समय का और इस समस्या का कोई सॉलूशन है या नहीं हर समस्या और समाधान की गहराई से जाच परतार करने के बाद मैं ये टॉपिक आप के लिए लाया हूँ इसलिए इसे आपको बिना स्किप किये पूरा देखना चाहिए हो सकता है आप खुद मोबाईल एडिक्शन के शिकार हो रहे हैं या आप हो सकते हैं आपके फैमली में ऐसा कोई है जो समार्टफोन एडिक्शन का सिखार हो रहा है और आपके बच्चे भी हो सकते हैं और ये बात आपको पता नहीं होगी आज हम हर उस बिंदू को कवर करेंगे जिसकी हेल्प से हम ये जान सकेंगे कि हम स्मार्टफोन के प्रभाव में कितना फस रहे हैं कितने लोगों के फैमिली में इतने बच्चे हैं जो बिना काटून देखे खाना नहीं खाते वो तब तक कोई बात नहीं मानते जब तक उनके हाथ से स्मार्टफोन ना दे दो ये बच्चों की बात नहीं बड़े भी कम नहीं है कहीं पर ट्रैवल करते हैं तो उनकी मुंडी नीचे ही रहती है आसपडोस में कौन है? देश दुनिया में क्या चल रहा है? प्रकृती में क्या हो रहा है? सर्दी गर्मी बरसात क्या चल रही है? कोई मतलब नहीं है केवल मुबाइल में ही लगे रहते हैं उनको केवल अपने मुबाइल से ही मतलब है डबलू अचों ने एक बच्चों को लेकर एक गाइडलाइन जारी की है, जिसमें बताया गया है कि उम्र के हिसाब से बच्चों को कितना टाइम, मुबाइल स्क्रीन के सामने गुजारना चाहिए वो बच्चों की गाइडलाइन थी हम बड़े क्या कर रहे हैं हम बच्चों के सामने ऐसा क्यों एक्जामपल पेस कर रहे हैं क्या हमारे सपने इतने हलके हैं कि छोटी सी 4-6 इंज की जो स्क्रीन है उसके अंदर ही सिमट कर रह गई है यह एक ऐसी लत है ना जो बहुत सारे लोगों को चपेट में ले रही है जिसका डिरेक्ट असर हमारे दिमाग पर पड़ता है छोटे बच्चों को आप डरा धमका कर कि मुबाइल से दूर करक सकते हैं लेकिन असली प्रॉब्लम तब आती है जब इनसान समझदार हो और उसके बाद भी बे स्मार्ट फोन के एडिक्शन में एक रिपोर्ट में आया था कि 50 फीजडी से ज़ादा टीनेजर्स मुबाइल फोन एडिक्टिड है रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि 88 परसी तर टीनेजर्स लोग ऐसे हैं जो नॉटिफिकेशन को लेकर एक्टिवेट है शोशल मीडिया पर कोई भी नॉटिफिकेशन आता है तो इसको चेक ज़रूर करते हैं करीबन 88 प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो हर घंडे अपने डिवाइस को बिना मतलब के चेक करते रहते हैं जो चीज है ना वो नसे भी बहुत खतरनाख है मैं यहां पर नसे को अच्छा नहीं बता रहा हूँ नशा कोई भी वो बुरा ही होता है मानती हूँ कि आज की टाइम में स्मार्टफोन जरूरी है पढ़ाई उसी में होती है और नाइन क्लासिज उसी नहीं होती है नौलेग उसी से भरता है साथ में हमारी सिक्योर्टी भी बढ़ती है बुल भी बच्चा कहीं भी जा रहा है एक्जैम देने जा रहा है कहीं पर भी जा रहा है तो मुबाइल जरूरी होता है बात करना जरूरी होता है लेकिन वो जरूरत कहीं जाहिर नहीं होती है और ये जरूरत कहीं जहर तो नहीं बनती जा रही है कितनी फैमली में कितनी ही फैमली में ऐसा होता है कि स्मार्ट फोन को लेकर के लड़ाईयां होती है सारा दिन मोबाईल के लेकर बैठे रहता है कुछ काम नहीं करता यहाँ पर फोन नहीं चलाना चाहिए जहाँ पर सिचुएशन बोल रही हो यार तुम्हें कुछ और काम करने की जरूरत है वहाँ पर फोन यूज किये जा रहे हैं जैसे सोते टाइम अपने नीद से कॉम्प्रमाईज कर लोग मोबाईल में क्रोमोमाईज रानी की कॉम्प्रमाईज नहीं करते भले ही कितने चिर्चडे हो जाएं कितनी ही डिप्रेशन में आ जाएं कितनी ही बेचैनी हो जाएं पर मोबाईल इसे नहीं चुछा हो क्या रहा है ये कोई काम कर रहे हो कहीं कुछ सीख रहे हो अपने बिजनिस को स्पोर्ट मिल रहा है मोबाइल से आपके लाइफ में कुछ important काम हो रहा है कुछ quality एड हो रही हो तो समझ में आता है ये क्या गेम खिला जा रहा है ये क्या मतलब सोशल मीडिया पे वे फाल्तु की फोटो डाली जा रही है, लाइक की जा रही है, शेर की जा रही है लाइफ में क्या हो जाएगा, कुछ घट जाएगा क्या अधिकतर जो टीनेजर्स हैं और जो यंग पीपल है ना वो अपने स्मार्टफोन का यूस या तो गेम खेलने के लिए करते हैं या फिर फाल्तु फाल्तु की वीडियो देखते रहते हैं टाइम पास करते रहेंगे, चैटिंग करते रहेंगे, हमें सबसे पहले ये समझना है कि आखिर किसी भी वीडियो को इतना एक्टिव क्यों बनाया जाता है क्योंकि जो गेम और वीडियो बना रहा है, उसको बिसनिस करना है शुरू शुरू में हम गेम क्यों खेलते हैं, वीडियो क्यों देखते हैं, थोड़ा सा अच्छा लगता है मुबाइल में अराम से टाइम पास हो रहा है मज़ा अरायल लेकिन जब असल में वो चीज हमारे शरीर में खुल जाती है तो हमारे ब्रेम में डोपामाइन रिलीज होता है ये एक हार्मोन होता है जो तब रिलीज होता है जब हमें किसी काम को करने में मज़ा आने लगता है और फिर किसी को काम करने में डोपामाइन रिलीज होता नहीं होगा गेम में ऐसा बनाया जाता है ना कि उसे अलग-अलग लेवल पर पार करने पड़ते हैं उसे हमें एक आर्टिफिशल सटिस्फेक्शन मिलता है कि हां यार मैंने इतने लेवल पार कर लिए बचपन में जो गेम खेलते थे भागना दोड़ना करकेट खेलना वो सब कहा गया जो स्मार्टफोन के अंदर अपने गोल्स हैं वो आपकी रियल लाइफ में क्यों नहीं है गेम के अंदर क्या होता है बताइए स्मार्टफोन के गेम में जब भी आपको लेवल पार करते हैं तो आपको रिवार्ट्स मिलते हैं यानि कि आपको पॉइंट्स मिलते हैं कहीं उसे पार करने में आपको बहुत मज़ा आ रहा है क्या आप रियल लाइफ में भी रिवार्ट्स नहीं दे सकते अगर आपका होमवक पूरा हो गया तो खुद को रिवार्ड दो थोड़ा बहार घूम कर आओ अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं या कोई भी अच्छा काम कर रहे हैं तो जो बीच में 10 या 15 मिनट का ब्रेक ले रहे हैं उसमें स्मार्ट फोन को मत छेड़ो मत चुओ बहार जाओ किसी खुली हवा का सास लो मैदान में जाओ अपने दोस्तों से बात कर लो अपने बड़ों से कुछ सीख लो कुछ बचों के पास में बहुत बड़े लक्ष होते हैं लेकिन वो लक्ष के कितने करीब हैं ये मेजर नहीं कर पाते लेकिन जब आप मोबाइल में गेम खेल रहे होते हैं तब आपको पता होता है कि मुझे सत्तर पॉइंट्स मिल गए है मुझे तीस पॉइंट्स और चाहिए मैं इतना दूर आ गया हूँ इतना दूर और जाना है और इसके बाद मेरा लेवल कम्प्लीट हो जाएगा इसलिए वो अच्छा खेले में लग जाते हैं पता होता है ना हमें हम क्या कर रहे है मुबाइल पे हमें एक एक चीज़ की जानकारी होती है हम क्या कर रहे है हमें करना क्या है कितना लेवल हमने पार कर लिया है कितने पॉइंट्स चाहिए कहां पर खत्रा है रियल लाइफ में ऐसा नहीं होता आपको बताना पड़ता है कि मन्जिल कितनी दूर है हो सकता है कि आप एक साल में अपनी मन्जिल प्राप्त कर लो या हो सकता है आपको दस साल लग जाए यह एक सबसे बड़ा reason हो सकता है यहाँ पर इसलिए आपके जो real life के goals है उसमें आपकी कोई dopamine नहीं निकल रहा है यानि कि आपको मज़ा नहीं आ रहा है लेकिन एक बार आप सोच कर देखिए कि जब आप इस दुनिया से चले जाओगे तो लोग आपको किसलिए याद करेंगे क्या आपको इसलिए याद करेंगे कि भाया उस game में 20 level तक पार कर लिये थे आपको इसलिए याद किया जाएगा कि आपने अपनी रियल लाइफ में क्या-क्या कमाया और क्या-क्या किया अगला solution है कि बच्चों को उनके progress के बारे में बताएं उनको motivate करें कि वो self motivate रहें भाई ये जिन्दगी है तुम्हारी है जो वीडियो बना रहा है जो गेम बना रहा है उसका काम है पैसा कमाना अच्छी चीज़ें देखो अच्छी वीडियो देखो जो आपकी लाइफ में कुछ quality एड़ कर रही हो ऐसा काम करो जिससे आप अपनी लाइफ में आगे भड़ पाए ये जो स्मार्टफोन और सोशल मीडिया की लट है न अगर आप इसमें कोई productive काम नहीं कर रहे है तो वो आपको नुकसान दे रही है मुझे उमीद है कि आपको ये मेरी speech या मेरी कही कही बातें meaningful लगी होंगी और इनका मतलब भी आपको समझ आया होगा मैं आप से request करती हूँ आप अपने घर पे अपने परिवार में अपने बच्चों के साथ समय बिताईए उनको मुबाइल की importance भी बताईए और उससे उनको कितना नुकसान हो रहा है वो कितना पीछे छोट रहे हैं उनको ये भी बताईए दोस्तों इसी के साथ अब मुझे इजाज़त जी दिये मैं आपको मिलती हूँ एक नहीं motivational story के साथ इसी चैनल पर आप देख वहे थे आपका अपना पसंदिता YouTube चैनल अज़ाद में कहानिया